इजराइल की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। एक तरफ हिजबुल्लाह से परेशानी तो एक तरफ हमास से परेशानी। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से इजराइल की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, बढ़ती ही चली जा रही हैं। एक तरफ हमास से परेशानी तो दूसरी तरफ हिजबुल्लाह से तबाही। ट्रिपल एच, ट्रिपल एच का मतलब बता दें आपको, हूती, हमास और हिजबुल्लाह। जिस तरीके से ये तीनों ट्रिपल एच मिलकर इजराइल में तबाही मचा रहे हैं, नेतन्याहू की कमर तोड़ के रख दी है। जिस तरीके से नेतन्याहू दावे करते थे कि उनके पास बेहद हथियार हैं, वो हमास और गाजा को ख़त्म करके रख देंगे, युद्ध रुक रोकने ही नहीं देंगे। वहीं दूसरी तरफ अब ये बताया जा रहा है कि जो इजराइल है उसको जो हमास हिजबुल्लाह ट्रिपल एच जो हम आपको बता रहे हैं, हूती, हमास, हिजबुल्लाह, इससे परेशान हो गए हैं। उनकी जो परेशानी है वो कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। हम आपको बता दें कि हथियारों के मामले में जो इजराइल अपने आप को सबसे ज़्यादा मजबूत बताया करता था, वहीं जो एयर डिफेंस सिस्टम के ज़रिए से 200 किलोमीटर दूर जो आने वाला जो भी मिसाइल था उसको पहचान लिया करता था, एक्टिव हो जाता था वो, वहीं उसको बता दिया करता था कि 200 किलोमीटर दूर से ही एक मिसाइल आ रहा है तो वो एक्टिव हो जाया करता था। वहीं आज अगर देखा जाए तो इजराइल की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। एक तरफ देखा जाए तो हमास जो धूल चटा रहा है, वहीं आसमान से हिजबुल्लाह बारूद से धूल चटा रहा है। जब तक इजराइल एयरफोर्स के लड़ाके सैनिकों से जब तक लड़ रहा था तब तक तो ठीक था, लेकिन उसके बाद जब ज़मीनी स्तर पर देखा जाए तो हमास उससे धूल धूल चटा रहा है और आसमान से हिजबुल्लाह धूल चटा रहा है। वहीं अगर देखा जाए तो हम आपको एक आंकड़े बता देते हैं जो फिलिस्तीन क्रॉनिकल नाम अखबार ने इजराइल के मिलिट्री सिमेट्री यानी जो इजराइल के सैनिक हैं, जो कब्रिस्तान मतलब जगह जहां इजराइल के सैनिक दफन किए जाते थे, उस जगह के डायरेक्टर डेविड वार्नर वारूच का वारूच ने जो इंटरव्यू छापा है उसमें कहा है कि जो आंकड़े बताए जा रहे हैं इजराइल की तरफ से वो बहुत कम आंकड़े हैं। सोचिए, एक घंटे में एक एक सैनिक की जो शहीद हुआ जा रहा है, मतलब 24 घंटे में 24 सैनिक। और जो इजराइल का युद्ध है वह दो महीने से ज़्यादा हो चुका है, लगभग तीन महीने होने वाले हैं। तो सोचिए आंकड़े कितने बढ़ चुके होंगे। अब तक जो इजराइल आंकड़े बता रहा है वो इतने कम आंकड़े हैं और जो इंटरव्यू छापा है जो हमने आपको बताया है, जो सैन्य कब्रिस्तान का जो डायरेक्टर डेविड वार्नर वारूच का जो इंटरव्यू छापा है उसमें उन्होंने सच्चाई बताई है किस तरीके से जो इजराइल है वो गलत आंकड़े बता रहा है। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो गाजा के संचार पर जो इजराइल ने पिछहत्तर प्रतिशत जो कब्जा कर रहा कर रखा है, उसके मतलब अगर गाजा चाहे तो सच्चाई दिखा भी नहीं सकता है। वहीं इजराइल जो है जो पचहत्तर प्रतिशत कब्जा करके बैठा है उसके जरिए से ही संचार माध्यम काम कर रहा है और वही आंकड़े जो वो बता रहा है, क्योंकि जो इजराइल जो अपने आप को बताया करता था कि वो किस तरीके से मजबूत है। तो सोचिए, गाजा से सिर्फ वही खबरें बाहर आती हैं जो इजराइल चाहता है, क्योंकि उसके संचार माध्यम पे तो इजराइल ने 75% कब्जा कर ही रखा है। तो सोचिए, जो इजराइल अपने आप को इतना मजबूत बताया करता था, आज वो ही संचार उस पर कब्जा करके बैठा है 75%, और वही खबरें आने देता है जो इजराइल चाहता है। क्योंकि जो इजराइल की तबाही इन तीन महीनों में नजर आई है, वो कह सकते हैं कि जो चाहता था कि युद्ध रुके ही ना, जो इजराइल जो 75% जो संचार माध्यम पे कब्जा करके बैठा है, वो इतना जो मजबूत दिखाता था अपने आप को, वो चीज़ें बाहर ना आ, ना आ पाए, वो अपने आप को कमज़ोर ना दिखा पाए, इस वजह से वो 75% कब्जा करके बैठा है संचार माध्यम के गाजा पर। हम एक और आपको बता दें कि जो मिडल ईस्ट न्यूज़ मॉनिटर नामक ने एक और इंटरव्यू छापा है, जहां पे ये खबर आ रही है कि 48 घंटे में 50 से ज़्यादा सैनिकों की लाशें आती हैं। सोचिए, 7 अक्टूबर से जो युद्ध शुरू हुआ था, लगभग दो महीने से ज़्यादा, तीन महीने होने वाले हैं, और जिस तरीके का नरसंहार इजराइल में किया जा रहा है कि 48 घंटे में 50 से ज़्यादा सैनिकों की लाशें आ रही हैं, वहीं तीन महीने यानी 2023 भी ख़त्म होने को है, लेकिन अब तक ये युद्ध नहीं रुक पाया है। तो सवाल यही उठ रहा है कि कब तक ये नरसंहार चलता रहेगा। इजराइल के लोग तो मारे ही जा रहे हैं, साथ ही साथ गाजा गाजा हमास, इन सब के लोग भी मारे जा रहे हैं। लगातार नेतन्याहू जो पागल हो चुके हैं, युद्ध युद्ध रुकवा ही नहीं रहे हैं, युद्ध रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। वहीं हिजबुल्लाह, हमास, हूती, जो ट्रिपल एच ये जो नाम दिया गया है, इस इन्होंने इजराइल की नाक में दम करके रख दिया है। लेकिन फिर भी जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं, जो इजराइल के प्रधानमंत्री हैं, वो युद्ध रुकवाने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। तो सवाल यही उठता है कि कब रुकेगा ये युद्ध, कब मिलेगी लोगों की महिलाओं और बच्चों को इस युद्ध से छुटकारा कब मिलेगा? क्योंकि ये जो युद्ध चल रहा है ये दो देशों का तो युद्ध है ही, लेकिन लगातार इसमें जो सैनिक, जो बेकसूर महिलाएं हैं, जो बेकसूर बच्चे हैं, वो जो मारे जा रहे हैं, जो कब तक ये लोग सहते रहेंगे? तो सवाल यही उठ रहा है कि ये कब तक नरसंहार रुकेगा और कब ये खत्म होगा। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें। धन्यवाद।